नारायन नारायन आज हम पढ़ रहे हैं शिराम चरित मानस बाल कांड नवान परायन तीसरा विश्राम मास परायन नवमा विश्राम चलकर सीता जी के इस वयंबर को देखना चाहिए देखें ईश्वर किसको बढ़ाई देते हैं लक्ष्मन जी ने कहा है नात जिस पर आपकी कृपा होगी वही बढ़ाई का पात्र होगा धनुष तोड़ने का श्रय उसी को प्राप्त होगा इस सुष्ट वानी को सुनकर सब मुनी प्रसन्न हुए सभी ने सुख मानकर आशिरवात दिया फिर मुनियों के समुह सहित कृपा काज को भुला कर चल दिये जब जनक जी ने देखा कि बड़ी भीड हो गई है तब उनोंने सब विश्वास पात्र सेवकों को बुलवाब लेया और कहा तुम लोग तुरंत सब लोगों के पास जाओ और सब किसी को यथायोग्य आसन दो उन सेवकों ने कोमल और नमरवचन कहकर उत्तम मद्यम नीच और लगु सभीश्रणी के स्तुरी पुरुशों को अपने अपने योग के स्थान पर बैठाया उसी समय राजकुमार राम और लक्ष्मन वहाँ आए वे ऐसे सुन्दर है मानो साक्षात मनोहरता ही उनके शरीरों पर छा रही हो सुन्दर सामला और गोरा उनका शरीर है वे गोणों के समूँ चतुर और उत्तम वीर हैं वे राजाओं के समाज में ऐसे सुशोभित हो रहे हैं मानो तारा गणों के बीच दोपूर्ण चंद्रमा हो जिनकी जैसी भावना थी प्रभू की मूर्ति उन्होंने वैसी ही देखी महान रणधीर राजा लोग श्री रामचंद्र जी के रूप को ऐसा देख रहे हैं मानो स्वैम वीररस शरीर धारन किये हुए हो कुटल राजा प्रभू को देखकर डर गए मानो बड़ी भयानक मूर्ति हो चल से जो राक्षस वहां राजाओं के विश में बैठे थे उन्होंने प्रभू को प्रत्यक्षिकाल के समान देखा नगरवासियों ने दोनों भाईयों को मनुष्यों के भूशन रूप और नेत्रों को सुख देने वाला देखा स्त्रियां रिदय में हर्शित होकर अपनी अपनी रुची के अनुसार उन्हें देख रही है मानो श्रिंगार रस ही परमनुपम मूर्ति धारन की ये सुशोवित हो रहा हो विद्वानों को प्रभु विराट रूप में दिखाई दिये जिसके बहुत से मुह, हाथ, पैर, नेत्र और सिर है जनक जी के सजातिय कुटुम्भी प्रभु को किस तरह कैसे प्रिय रूप में देख रही हैं जैसे सगे सजन संबंधी प्रिय लगते हैं जनक समीत रानिया उन्हें अपने बच्चे के समान देख रही हैं उनकी प्रिती का वर्णन नहीं किया जा सकता योगियों को विशांत, शुद, सम और स्वतह प्रकाश परमतत्व के रूप में दिखे हरी भक्तों ने दोनों भायों को सब सुखों के देने वाले इश्ट देव के समान देखा सीता जी जिस भाव से श्री राम चंदर जी को देख रही हैं वहस नहीं और सुख तो कहने ही में नहीं आता उससने और सुक्त का वे रिदय में अनुभव कर रही हैं पर वे भी उसे कह नहीं सकती फिर कोई कवी उसे किस प्रकार कह सकता है इस प्रकार जिसका जैसा भाव था उसने कोशला धी श्री राम चंद्रजी को वैसा ही देखा सुन्दर सामले और गोरे शरीर वाले तथा विश्व भर के नित्रों को चुराने वाले कोशल आदिश कुमार राजसभा में इस प्रकार सुशोभित हो रहे हैं दोनों मूर्तियां स्वभाव से ही बिना किसी बिनाव श्रिंगार के मन को हरने वाली हैं करोनों कामदेवों की उपमा भी उनके लिए तुच्छ है उनके सुन्दर मुक्षरत पुर्णिमा के चंद्रमा की भी निंदा करने वाले हैं उसे नीचा दिखाने वाले हैं और कमल के समान नेत्र मन को बहुत ही भाते हैं सुन्दर चित्वन सारे संसार के मन को हरने वाले, कामदेव के भी मन को हरने वाले हैं, वह एरदय को बहुत ही प्यारी लगती है, पर उसका वर्णन नहीं किया जा सकता, सुन्दर गाल हैं, कानों में चंचल जूमते हुए कुंडल हैं, ठोड़ी और अधर होट बहुत वानी है, हसी चंद्रमा की किर्नों का तिरसकार करने वाली है, भुही देड़ी और नासिका मनोहर है, उंचे चोड़े ललाट पर तिलक छलक रहे हैं, दीप तिमान हो रहे हैं, काले गुंगराले बालों को देखकर भोरों की पंक्तियां भी लजा जाती हैं, पीली चौकोन लोकों की सुन्दरता की सीमा को बता रही हैं, रदियों पर गज मुक्ताओं के एक सुन्दर कंठे और तुलसी की मालाई सुशोबित हैं, उनकी कंधे बैलों के कंधों की तरह उच्छे तथा पुष्ट हैं, खड़े होने की शान, सिन की सी है, और भुजाएं विशाल एव अंबल की भंडार हैं, कमर में तरकस और पितांबर बांधे हैं, तहिने हाथ में बाण, और बाही सुन्दर कंधों पर धनुष और पीले यकनो पवीत तुशोवित हैं, नक्स से लेकर शिखा तक सब अंग सुन्दर हैं, उन पर महान सुभाचाई हुई है, उन्हें देखक सब लोग सुखी हुए नित्र एक टक निमेश शून हैं और तारे भी नहीं चलते पुतलियां भी नहीं चलती जनक जी दोनों भाईयों को देखकर हर्शित हुए तब उन्होंने जाकर मुनी के चरण कमल पकड़ लिए बिनती करके अपनी कथा सुनाई और मुनी को सारी रंग भूमी यग निशाला दिखाई मुनी के साथ दोनों सुरेष्ट कुमार जहां जहां जाते हैं वहां वहां सब को याश्चर चकित हो देखने लगते हैं सबने राम जी को अपने अपनी और ही मुख किये हुए देखा परंतु इसका कुछ भी विशेश रहस्य कोई नहीं जा सब मंचों में से एक मंच अधिक सुन्दर उज्वल और विशाल था सुयम राजा ने मुनी सहित दोनों भाईयों को उस पर बैठाया प्रभू को देखकर सब राजा रिदय में ऐसे हार गए निराश एवं उत्सहा हीन हो गए जैसे प्रून चंद्रमा के उदय होने पर ता के मन में यहनिश्चय हो गया कि शिव जी के विशाल धनुष को जो संभव है न तूट सके बिना तोड़े भी सीता जी श्री राम चंद्र जी के गले में ही जैमाल डालेंगी अर्थात दोनों तरह से ही हमारी हार होगी और विजय श्री राम चंद्र जी की ही हाथ रहेगी यूँ सोचकर भी कहने लगे ही भाई ऐसा विचार कर यश प्रताप बल और तेज गमा कर अपने अपने घर चलो दूसरे राजा जो अभिवेक से अंधे हो रहे थे और अभिमानी थे यह बात सुनकर बहुत हासे उन्होंने कहा धनुष तोड़ने पर भी विवहा होना कठि काल ही क्यों नहों एक बार तो सीता के लिए उसे भी हम युद्ध में जीत लेंगे यह घमंड की बात सुनकर दूसरे राजा जो धर्मात्मा हरी भक्त और सयाने थे मुस्कुराई उन्होंने कहा राजाओं के गर्व दूर करके जो धनुष किसी से नहीं तूट सकेगा उसे तोड़ कर शी राम चंद्र जी सीता जी को ब्याहेंगे रही युद्ध की बात सो माहराज दशरत के रण में बांके पुत्रों को युद्ध में तो जीत ही कौन सकता है गाल बजा कर व्यरती ही मत करो मन के लड़ों से भी कहीं भूख बुझात विजती है हमारी परम पवित शीता जी को अपने जी में साक्षात जगजन्नी समझो उन्हें पतनी रूप में पाने की आशा एवं लालसा छोड़ दो शीरगनात जी को जगत का पिता परमिश्वर विचार कर नेत्र भर कर उनकी छवी देख लो ऐसा आफसर बार बार नहीं मिलेगा संदर सुख देने वाले और समस्त गुणों की राशी ये दोनों भाई शिवजी के रदय में बसने वाले हैं स्वयम शिवजी भी जिने सदार रदय में छिपाए रखते हैं वे तुम्हारे नित्रों के सामने आ गए हैं समी पाए हुए भगवत दर्शन रूप अम्रत के समुद्र को छोड़ कर तुम जग जन्नी जाने की को पत्नी के रूप में पाने की दुराशा रूप मित्या मृग जल को देख कर दोड क्यों मरते हो फिर भाई जिसको जो अच्छा लगे वही जाकर करो हमने तो श्री राम चंदर जी के दर्शन करके आज जन्म लेने का फल पा लिया जीवन और जन्म को सफल कर लिया ऐसा कहकर अच्छे राजा प्रेम मगन होकर श्री राम जी का अनुपम रूप देखने लगे मनुश्यों की तो बात ही क्या देवता लोग भी आकाश से विमानों पर चड़े हुए दर्शन कर रहे हैं और सुन्दर गान करते हुए फुल बर्सा रहे हैं तब सुअफसर जानकर जनक जीने सीता जी को बुला भेजा सब चतूर और सुन्दर सखिया आनंद पूर्वक उन्हें लिवा चली रूप और गुणों की खान जगजनी जानकी जी की शुभा का वर्णन नहीं हो सकता उनके लिए मुझे कावे की सब उपमाई तुछ लगती हैं क्योंकि वे लौकिक स्त्रियों के अंगों से अनुराग रखने वाली हैं अर्थाद वे जगत की स्त्रियों के अंगों को दी जाती हैं कावे की उपमाई सब त्रिगुनात्मक मायिक जगत से ली गई हैं उन्हें भग्वान की स्वरूपा शक्ती श्री जानकी जी के अप्राकृत चिन्वे अंगों के लिए प्रियुक्त करना, उनका अपमान करना और उनको अपने को उपहासा स्पद बनाना है सीता जी के वर्णन में उन्हीं उपमाओं को देकर कौन कुकवी कहलाए और अपयश्का भागी बने अर्थात सीता जी के लिए उन उपमाओं का प्रियोग करना सुकवी के बद से चुत होना और अपकिर्थी मोल लेना है कोई भी सुकवी ऐसी नादानी एवं अनुचित कारे नहीं करेगा यदि किसी स्थी के साथ सीता जी की तुलना की जाए तो जगत में ऐसी यूवती है ही कहां जिसकी उपमा उन्हें दी जाए पित्वी की स्थीयों की तो बात ही क्या देवताओं की स्थीयों को भी यदि देखा जाए तो हमारी अपेक्षा कहीं अधिक दिव्य और सुन्दर है तो उनमें सरस्वती तो बहुत बोलने वाली हैं पारवती अर्धांगिनी हैं अर्थात अर्धनारी नतेश्वर के रूप में उनका आधा ही अंगस्त्री का है शेश आधा अंगपुरुष शिवजी का है कामदेव की स्तुरी रती पती को बिना शरीर का अनंग जानकर बहुत दुखी रहती है और जिनके विश और मद्य जैसे समुद्र से उत्पन होने के नाते प्रिय भाई हैं उन लक्षमी के समान तो जानकी जी को कहा ही कैसे जाए जिन लक्षमी जी की बात उपर कही गई है वे लिकले थी खारे समुद्र से जिसको मतने के लिए भगवान ने अती करकश पीट वाले कच्छप का रूप धारन किया रस्ती बनाई गई महान विश धरवासो की नाग की मतनी का कारे किया अतिशय कठोर मंदराचल परवत ने और उसे मता सारे देवताओं और दैतियों ने मिलकर जिन लक्षमी को अतिशय शुभा की खान और अनुपम सुंदरी कहते हैं उनको प्रकट करने में हेतू बने ये सब असुंदर एवं स्वभावेखी कठोर उपकरन ऐसे उपकरनों से प्रकट हुई लक्षमी श्री जानेकी जी की समता को कैसे पा सकती हैं हाँ इसके विपरीत यदि छवी रूपी अम्रित का समुद्र हो परम रूप में कच्छप हो शोभा रूप रसी हो श्रिंगार रस परवत हो और उस छवी के समुद्र को सुयम कामदेव अपने ही करकमल से मथे इस प्रकार का सैयोग होने से जब सुंदर्ता और सुख की मूल लक्षमी उत्पन होगी तो भी कवी लोग उसे बहुत संकोच के साथ सीता जी के समान कहेंगे जिस सुंदर्ता के समुद्र को कामदेव मथेगा वह सुंदर्ता भी प्राकृत लौकिक सुंदर्ता ही होगी क्योंकि कामदेव स्वयम भी त्रगुन मई प्रकृती का ही विकार है अत्ये उस सुंदर्ता को मतगर प्रकट की हुई लक्श्मी भी उपर युक्त लक्ष्मी की अपिक्षा कहीं अधिक सुंदर और दिव्य होने पर भी होगी प्राकृत ही अत्ये उसके साथ भी जानकी जी की तुलना करना कभी के लिए बड़े संकोच की बात होगी जिस सुन्दर्ता से जानकी जी का दिव्याती दिव्य परम दिव्य विग्रह बना है वह सुन्दर्ता उपर युक्त सुन्दर्ता से भिन अप्राकृत है वस्तुतह लक्ष्मी जी का अप्राकृत रूप भी यही है वह काम देव के मतने में नहीं आ सकती और वह जाने की जी का स्वरूप ही है अते उनसे भिन नहीं और उपमा दी जाती है भिन वस्तु के साथ अते इसके अतिरिक्त जाने की जी प्रकट हुई है स्वयम अपनी महिमा से उन्हें प्रकट करने के लिए किसी भिन उपकरण की अपेक्षा नहीं है अर्थात शक्ती शक्ती मान से अभिन अद्वाइत तत्व है अतयव अनुपम में है यह कूरदाशनिक तत्व भक्त शिरोमनी कवी ने इस अभूत उपमा अलंकार के द्वारा बड़ी सुन्दरता से व्यक्त किया है सयानी सक्षियां सीता जी को साथ लेकर मनोहरवानी से गीत गाती हुई चली सीता जी के नवल शरीड पर सुन्दर सारी सुशोबित है जगजन्नी की महान छवियत पुलनिये है सब आभूशन अपनी अपनी चगह पर शोबित हैं जिने सक्षियों ने अंग अंग में भली भाती सजा कर पहनाया है जब सीता जी ने रंग भूमी में पैर रखा तब उनका दिव रूप देखकर स्री पुरुष सभी मोहित हो गए देवताओं ने हरशित होकर नगारे बजाए और पुष्प बरसा कर अपसराएं गाने लगी सीता जी के करकमलों में जैमाला सशोबित हैं सब राजा चकित होकर अचानक उनकी और देखने लगी सीता जी चकित चित से श्री राम जी को देखने लगी तब सब राजा लोग मोह के वश हो गए सीता जी ने मुनी के पास बैठे हुए दोनों भाईयों को देखा तो उनके नेतर अपना खजाना पाकर ललचा कर वहीं श्री राम जी में जा लगे स्थिर हो गए परतू गुरु जुनो की लाज से तथा बहुत बड़े समाज को देखकर सीता जी सकुचा गई वे शीराम चंदर जी को रुदय में लाकर सक्षियों की और देखने लगी शीराम चंदर जी का रूप और सीता जी की छवी देखकर स्तरी पुरुष ने पलक मारना छोड़ दिया सब एक टक उन्ही को देखने लगे सब ही अपने मन में सोचते हैं पर कहते सकुचाते हैं मन ही मन में वे विधाता से विनए करते हैं ही विधाता जनक की मुड़ता को शीकर हर लीजिए और हमारी ही ऐसी सुंदर बुधी उन्हें दीजिए कि जिससे बिना ही विचार किये राजा अपना प्रण तोड़ कर सीता जी का विवहा राम जी से करते संसार उन्हें भला कहेगा क्योंकि यह बात सब किसी को अच्छी लगती है हट करने से अंति में भी इरदय जलेगा सब लोग इसी लालसा में मखन हो रहे हैं कि जानकी जी के योग्यवर तो यह सामला ही है तब जनक जी ने बंदी जनों को बुलाया वे विरुदावली वंच की कीरती गाते हुए चले आए राजा ने कहा जाकर मेरा प्रण सब से कहू भाट चले उनके रिदय में कम आनंद न था भाटों ने सुष्ट वचन कहा हे पित्वी की पालना करने वाले सब राजागन सुनिए हम अपनी भुचा उठाकर जनक जी का विशाल प्रण कहते हैं राजाओं की भुचाओं का बल चंद्रमा है शिवजी का धनुष राहू है वह भारी है कठोर है यह सब को विदित है बड़े भारी योधा रावन और बाना सुर भी इस धनुष को देखकर गउं से चुपके से चलते बने उसे उठाना तो दूर रहा छूने तक की हिम्मत न हुई उसी शिवजी के कठोर धनुष को आज इस राजसभा में जो भी तोड़ेगा तीनों लोकों की विजई के साथ ही उसको जन कीजी भी बिना किसी विचार के हट पूर्वक बरन करेंगी प्रण सुन कर सब राजा ललचा उठे जो वीर्ता के अभिमानी थे वे मन में बहुत ही तमतमाए कमर कसकर अकुला कर उठे और अपने इश्ट देवों को सिर्नवा कर चले वे तमक कर बड़े ताव से शिवजी के धनुश की ओर देखते हैं फिर निगाह जमा कर उसे पकड़ते हैं करोडों भाती से जोर लगाते हैं पर वे उठता ही नहीं जिन राजाओं के मन में कुछ विवेक है वे धनुश के पास ही नहीं जाते वी मूर्ख राजा तमक कर किट किटा कर धनुश को पकड़ते हैं परनतु जब नहीं उठता तो लजा कर चले जाते हैं मानो वीरों की भुजाओं का बल पाकर वे धनुश अधिक अधिक भारी होता जाता है तब दस हजार राजा एकी बार धनुश को उठाने लगे तो भी वे उनके टाले नहीं दलता शिवजी का वे धनुश कैसे नहीं डिखता था जैसे कामी पुरुष के वचनों से सती का मन कभी चलाएमान नहीं होता सब राजा उपहास के योगे हो गए जैसे वे रागे के बिना सन्यासी उपहास के योगे हो जाता है कीरती विजय बड़ी वीरता इन सब को वे धनुश के हाथों बरबस हार कर चले गए राजा लोगरदय से हार कर श्रीहीन हो गए और अपने अपने समाज में जा बैठे राजाओं को अस अफल देखकर जनक कुला उठे और ऐसे वचन बोले जो मानो क्रोध में सने हुए थे मैंने जो प्रणठाना था उसे सुनकर द्वीब द्वीब के अने को राजा आई तेपता और दैते भी मनुश्य का शरीर धारण करके आई तथा और भी बहुत से रणधीर वीर आई परंतू धनुश को तोड़कर मनोहर कन्या बड़ी विजय और अत्यंत सुन्दर किर्टी को पाने वाला मानो ब्रम्हा ने किसी को रचा ही नहीं कहिए यह एलाब किसको अच्छा नहीं लगता परंतू किसी ने भी शंकर जी का धनुश नहीं चड़ाया अरे भाई जड़ाना तो दूर रहा कोई तिल भर भूमी भी न छुड़ा सका अब कोई वीरता का भिमानी नाराज नहो मैंने जान लिया प्रत्वी वीरों से खाली हो गई अब आशा छोड़ कर अपने अपने घर जाओ प्रम्हा जी ने सीता का विवा लिखा ही नहीं यदि मैं प्राण तोड़ छोड़ता हूं तो पुन्य जाता है इसलिए क्या करूं कन्या कुमारी ही रहे यदि मैं जानता कि प्रत्वी वीरों से शून्य है तो प्रण करके उपहास का पात्र न बनता जनक जी के वचन सुनकर सभी स्री पुरुष जानकी जी की ओर देखकर दुखी हुए परंतु लक्षमन जी तमतमा उठे उनकी भुए ठेड़ी हो गई उट फड़कने लगे और नेत्रकरोट से लाल हो गए शीरगवीर जी के डर से कुछ कह तो नहीं सकते पर जनक के वचन उन्हें बाण से लगे जब न रह सके तब शीराम चंद्र जी के चन्न कमलों में सिर्नवा कर वियतार्त वचन बोले रगवन्शियों में कोई भी जहां होता है उस समाच में ऐसे वचन कोई नहीं कहता जैसे अनुचित वचन रगकुल शीरोमनी शीराम जी को पस्थित जान तो मैं ब्रमान को गेंद की तरह उठा लूं और उसे कच्छे घड़े की तरह फोड डालूं मैं सुमेरू परवत को मुली की तरह तोड़ सकता हूं हे भगवन आपके प्रताप की महिमा से यह बेचारा पुराना धनुश तो कौन चीज है ऐसा जान कर हे नात आ गया हो तो क कुछ खेल करूं उसे भी देखिए धनुश को कमल की डंडी की तरह चड़ा कर उसे सो योजन तक तोड़ा लिए चला जाओं हे नात आपके प्रताप के बलसे धनुश को खुकर मुत्ते बरसाती छटे की तरह तोड़ दूं यदि ऐसा ना करूं तो प्रभू के चरणों की मैं फिर धनुश और तरकस को कभी हाथ में भी न लूँगा जो ही लक्षमन जी कुद भरे वचन बोले के प्रत्वी डगमगा उठी और दिशाओं के हाथी काप गए सभी लोग और सब राजा डर गए सीता जी के रिदय में हर्श हुआ और जनक जी सकुचा गए गुरू व विश्वामित्र जी, शीरगुनात जी और सब मुनी मन में प्रसन्न हुए और बार-बार पुल्कित होने लगे। शीराम चंदर जी ने इशारे से लक्षमन को मना किया और प्रेम सहित अपने पास बैठा लिया। विश्वामित्र जी शुब समय जानकर अत्यंत्य प्रेम भरिवानी बोले ही राम उठो, शिर जी का धनुष तोड़ो और हेतात जनक का संताप मिटाओ। गुरु के वचन सुनकर शिराम जी चलनों में सिर्नवाया, उनके मन में हर्ष न हुआ न विशाद और नवे अपनी खड़े होने की शान से जवान सिंग को भी लजाते हुए, सहज ही स्वभाव से खड़े हुए। अबिमानी राजा रूपी कुमद संकुचित हो गए, और कपटी राजा रूपी उल्लू छिप गए, मुनी और देवता रूपी चकवे शोक रहित हो गए, वे फूल बर्सा कर अपनी सेवा प्रकट कर रहे हैं, प्रेम सहित गुरु के चर्णों की वंदना करके, श्री राम चंद्रजी के चलते ही, नगर भर के सबस्तुरी पुरुष सुखी हो गए, और उनके शरीर रोमांच से भर गए, उन्होंने पितर और देवताओं की वंदना करके, अपने पुन्यों का स्मरण किया, यदि हमारे पुन्यों का कुछ भी प्रभाव हो, तो ही गणेश गुसा श्री राम चंद्रजी शिव जी के धनुष को कमल की डंडी की भाती तो टालें, श्री राम चंद्रजी को वातसल अप्रेम के साथ देखकर और सक्षियों को समीप बुलाकर, सीता जी की मातास नहीवश बिलक कर विलाप करती हुई से ये वचन बुली, कि सक्षि ये जो हमा अच्छा नहीं है, चुधनुष रावन और बान जैसे जगत विजई, वीरों के हिलाई न हिल सका, उसे तोड़ने के लिए मुनी विश्वामित्र जी का राम जी को आग्या देना और राम जी का उसे तोड़ने के लिए चल देना रानी को हट जान पड़ा, इसलिए वे कहन लगी कि गुरु विश्वामित्र जी को कोई समझाता भी नहीं, रामण और बाना सुर ने जिस धनुष को चुवा तक नहीं और सब राजा घमंडगर के हार गए वही धनुष इस सुकुमार राजकुमार के हाथों में दे रहे हैं, हंस के बच्चे भी कही मंदराचल उठा सकते हैं, और तो कोई समझा कर कहे या नहीं, राजा तो बड़े समझदार और ग्यानी है, उन्हें तो गुरु को समझाने की चेश्टा करनी चाहिए थी, परन्तु मालूम होता है, राजा का भी सारा सयाना पनसमाप्त हो गया, हिस सखी विधाता की गती कुछ जानने में नहीं आती, यों कहकर रानी चुप हो रही, तब एक चतुर रामजी के महत्व को जानने वाली सखी, को मलवानी से बोली, हे रानी, ती जवान को देखने में छोटा होने पर भी, छोटा नहीं गिनना चाहिए, कहां तक घड़े से उत्पन होने वाले छोटे से मुनी गस्त और कहां अपार समुद्र, किन्तु उन्होंने उसे सोख लिया, जिसका स्यश सारे संसार में चाया हुआ है, सूर्य मंडल देखने में छोटा लगता है, पर उसके उदय होते ही तीनों लोकों का अंदिकार भाग जाता है, जिसके वश में ब्रम्हा, विश्णु, में कर रखा है, हे देवी, ऐसा जान कर संद हित्याग दीजिए, हे रानी सुनिये, राम चंदर जी धनुष को अवश्य ही तोड़ेंगे, सकी के वचन सुनकर, रानी को शिराम जी के सामर्त के संबंध में विश्वास हो गया, उनकी उदासी मिट गई, और शिराम जी के प् भवानी मुझ पर प्रसन होई है, मैंने आपकी जो सेवा की है, उसे सुफल कीजिए, और मुझ पर स्नेह करके धनुष के भारीपन को हर लीजिए, हे गणों के नायक, वर देने वाले देवता गनेश जी, मैंने आज ही के लिए तुम्हारी सेवा की थी, बार-बार मेरे वि जो रहा है, अच्छी तरह नेत्र भर कर, श्री राम जी की शोभा देखकर, फिर पिता के प्रण का स्मरण करके, सीता जी का मन शुप्त हो उठा, वि मन ही मन कहने लगी, अहो, पिता जी ने बड़ा ही कठिन हट ठाना है, वि लाबहानी कुछ भी नहीं समझ रहे हैं, मंतरी डर रहे हैं, इसलिए कोई उन्हें सीख भी नहीं देता, पन्नितों की सभा में यह बड़ा अनुचित हो रहा है, कहां तो वज्र से भी बढ़कर कठोर धनुश, और कहां ये कोमल शरीर किशोर कि शाम सुन्दर, ही विधाता, मेरे दर्य में किस तरह धीरश धारन करूं, सि है शिव जी के धनुश, अब तो मुझे तुम्हारा ही आसरा है, तुम अपनी जड़ता लोगों पर डाल कर, श्री रगुनात जी के सुकुमार शरीर को देखकर, उतने ही हलके हो जाओ, इस प्रकार सीता जी के मन में बड़ा ही संताब हो रहा है, निमेश का एक अंश भी सो युगों के समान बीद रहा है, प्रभु श्री राम चंदर जी को देखकर, फिर पित्वी की ओर देखती हुई, सीता जी के चंचल नेत्र इस प्रकार शोभित हो रहे हैं, मानो चंद्र मंडल रूपी डोल में कामदेव की दो मचलियां खेल रही हो, सीता जी की वानी मरे को उनके मुख रूपी कमलने रोक रखा है, लाज रूपी रातरे को देखकर वह प्रकट नहीं हो रही है, नेत्रों का जल नेत्रों के कोयों में ही रह जाता है, जैसे बड़े भारी कंजूस का सोना कोने में ही गड़ा रह जाता है, अपनी बड़ी हुई व्याकुलता जानकर सीता जी सकुचा गई और धीरज धर कर रिदय में विश्वास ले आई, कि यदि तन, मन और वचन से मेरा प्रण सच्चा है और शीरगुनात जी के चरन कमलों में मेरा चित वसबास्तव में अनुरुकत है, तो सबके रिदय में निवास करने वाले भगवान मुझे रखुस रेष्ट श्री राम चंदर जी की दासी अवश्य बनाएंगी, जिसका जिस पर सच्चास नहें होता है, वह उसे मिलता ही है, इसमें कुछ भी संदेह नहीं है। की ओर देखते हैं, इधर जब लक्षमन जी ने देखा कि रगुकल मनी श्री राम चंदर जी ने शिवजी के धनुष की ओर ताका है, तो वे शरीर से पुल कि थो ब्रम्हान को चरणों से दबा कर निम्नलिखित वचन बोले, हे दिकजों, हे कच्छप, हे शेश, हे वारा, जब धनुष के समीब आएं, तब सब स्त्री पुरुषों ने देवताओं और पुन्यों को मनाया, सब का संदेह और अग्यान, नीच राजाओं का अभिमान, पर शुराम जी के गर्व की गुरुता, देवता और स्वेश्ट मुनियों की कातरता, सीता जी का सूच, जनक का पश्चाताप और राणियों के दारुन दुख का दावानल, कि सब शिवजी के धनुष रूपी बड़े जहाज को उपाकर समाज बनाकर उस पर जा चड़े, ये श्री राम चंद्र जी की भुजाओं के बल रूपी अपार समुद्र के बार जाना चाहते हैं, परंतु कोई केवट नहीं है, श्री राम जी ने सब लोगों की ओर देखा, और उन्हें चित्र में लिखे हुए से देखकर फिर क्रपाधाम श्री राम जी ने सीता जी की ओर देखा, और उन्हें विशेश व्याकुल जाना, उन्होंने जानकी जी को बहुत ही विकल देखा, उनका एक ए समय बीत जाने पर फिर पच्टाने से क्या लाब जी में ऐसा समझ कर श्रीराम जी ने जानकी जी की ओर देखा और उनका विशेश प्रेम लख कर वे पुलकित हो गए मन ही मन उन्होंने गुरू को प्रणाम किया और बढ़ी फुर्ती से धनुष को उठा लिया जब उसे हाथ में लिया तब वे धनुष बिजली की दरह चमका और फिर आकाश में मंडल जैसा मंडला कार हो गया लेते चढ़ाते और जोर से खीचते हुए किसी ने नहीं लखा अर्थात ये तीनों काम इतनी फुर्ती से हुए कि धनुष को कब उठाया कब चढ़ाया और कब खीचा इसका किसी को पता नहीं लगा सबने श्रीराम जी को धनुष खीचे खड़े देखा उसी क्षण श्रीराम जी ने धनुष को बीच से तोड़ डाला भयंकर कठोर ध्वनी से सब लोक भर गए गोर कठोर शब्द से सब लोक भर गए सूर्य के घोड़े मार्ग छोड़ कर चलने लगे दिगर चिंगारने लगे धरती डोलने लगी शेश वारहा और कच्छप कलमला उठे देवतार आक्षस और मुनी कानों पर हाथ रखकर सब व्याकुल होकर विचारने लगे तुलसी दास जी कहते हैं जब सब को निश्चय हो गया कि श्रीराम जी ने धनुष को तोड़ डाला तब जब तब सब श्रीराम चंदर जी की ज जहाज पर चड़ा था जिसका वर्णन ऊपर आया है प्रभू ने धनुष के दोनों टुकड़े पृत्वी पर डाल दिये यह देखकर सब लोग सुखी हुए विश्वा मित्र रूपी पवित्र समुद्र में जिसमें प्रेम रूपी सुन्दर अताहा चल भरा है राम सिद मुनिश्वर लोग प्रभू की प्रशंसा कर रहे हैं और आशिरवाद दे रहे हैं पेरंग बिरंगे फूल और मालाईं बरसा रहे हैं किन्नर लोग रसीले गीत गा रहे हैं सारे ब्रम्हांड में जय जय कार की ध्वनी चा गई जिसमें धनुष तूटने की ध्वनी ज सूत लोग विरुदा वली कीर्टी का बखान कर रहे हैं। सब लोग घोड़े, हाथी, धन, मनी और वस्त्र निचावर कर रहे हैं। तेरते तेरते ठके हुए पुरुष ने थाह पाली हो। धनुश तूट जाने पर राजा लोग ऐसे श्रीहीन निस्तेज हो गए जैसे दिन में दीपक की शुभा जाती रहती है। अग्या दी और सीता जी ने श्रीराम जी के पास गमन किया। साथ में सुन्दर चतुर सखियां मंगलाचार के गीतगा रही है। सीता जी पालहन से नीकी चाल से चली, उनके अंगों में अपार शुभा है। सखियों के बीच में सीता जी कैसी शुभित हो रही हैं जैसे बहुत सी छवियों के बीच में महा छविय हो। करकमल में सुन्दर जैमाला है जिसमें विश्व विजई की शुभा चाई हुई है। सीता जी के शरीर में संकोच है पर मन में परमुत सहा है। उनका यह गुप्त प्रेम किसी को जान नहीं पढ़ रहा है। समीप जाकर श्रीराम जी की शुभा देखकर राजकुमारी सीता जी चित्र में लिखी सी रह गई। सुन्दर सकी ने यह दशा देखकर समझा कर कहा सुहावनी जैमाला पहनाओ। यह सुनकर सीता जी ने दोनों हाथों से माला उठाई पर प्रेम के विवश होने से पहनाई नहीं जाती। उस समय उनके हाथ ऐसे सुशो भी थो रहे हैं। मानो डंडियों सहित्तु कमल चंद्रमा को डरते हुए जैमाला दे रहे हो। इस छवी को देखकर सक्यां गाने लगी। तब सीता जी ने शीराम जी के गले में जैमाला पहना दी। शीरगुनात जी के रिदय पर जैमाला देखकर देवता फुल बरसाने लगे। समस्त राजागन इस प्रकार सक उचा गए। मानुसूर्य को देखकर कुमुदों का समहु सिकुड गया हो। नगर और आकाश में बाजी बजने लगे। दुष्ट लोग उदास हो गए और सज्जन लोग सब प्रसन्न हो गए। देवता किन्र मनुष्य नाग और मुनिश्वर जय जयकार करके आशिरवाद दे रहे हैं। देवताओं की स्रियां नाच्ती गाती हैं। बार बार हाथों से पुष्पों की अंजलियां छूट रही हैं। जहां तहां ब्रामन वेद ध्ध्वनी कर रहे हैं। और भाट लोग विरुदावली कुल किर्थी बखान कर रहे हैं। पृत्वी पाताल और स्वर्ग तीनों लोकों में यश्वैल गया कि श्री राम चंद्र जी ने धनुष तोड़ दिया और सीता जी को वरन कर लिया। नगर के नर नारी आरती कर रहे हैं और अपनी पूंजी को भुला कर सामर्थ से बहुत अधिक निछावर कर रहे हैं। श्री सीता राम जी की जोड़ी ऐसी सुशोबित हो रही है। मानो सुंदर्ता और शिंगाल रस एकत्र हो गए हों। सक्या कह रही हैं सीते स्वामी के चरण चुओ किन्तू सीता जी अत्यन्त भाई भीत हुई उनके चरण नहीं चूती। गौतम जी की स्री अहल्या की गति का स्मर्ण करके सीता जी श्री राम चंदर जी के चरणों को हाथों से स्पर्ष नहीं कर रही है। सीता जी की आलोकिक प्रिती जानकर कुल्मुनी श्री राम चंद्र जी मन में हसे उस समय सीता जी को देखकर कुछ लोग लल्चा उठे वे दुष्ट कपूद और मूड राजा मन में बहुत तम-तमाई वे भागे अभागे उठकर कवच पहन कर जहां तहां गाल बजाने लगे कोई कहते हैं सीता को जीन लो और दोनों राजकुमारों को पकड़ कर बांध लो दनुष तोड़ने से ही चाहा नहीं सरेगी पूरी होगी हमारे जीता जी जीते जी राजकुमारी को कौन ब्या सकता है यदि जनक कुछ सहायता करें तो युद्ध में दोनों बहाईत सहीत उ और नाक तो दनुष के साथ ही चली गई वही वीरता थी अब कहीं से मिली है ऐसी दुष्ट बुधी है तभी तो विधाता ने तुम्हारे मुखों पर कालिक लगा दी इर्चा घमंड और क्रोध छोड़कर नेत्र भरकर श्री राम जी की छवी को देख लो लक्षमन के क्रो पूद करने वाला सब प्रकार के संपत्ती चाहे लोभी लालची सुन्दर किरती चाहे कामी मनुष्य निश्क लंकता चाहे तो क्या पासकता है और जैसे श्रीहरी के चरणों से विमुक मनुष्य परम गती चाहे हे राजाओं सीता के लिए तुम्हारा लालच भी वैसा ही व्यर्ते हैं खोला हल सुनकर सीता जी शंकित हो गई तब सक्या उन्हें वहां ले गई जहां रानी सीता जी की माता थी शीराम चंदर जी मन में सीता जी के प्रेम का बखान करते हुए स्वभाविक चाल से गुरु जी के पास चले रानियों सहित सीता जी दुष्ट ने विधाता आप क्या करने वाले हैं राजाओं के वचन सुनकर लक्षमन जी इधर उधर ताकते हैं किन्तु शीराम चंदर जी के डर से कुछ बोल नहीं सकते उनके नीत्र लाल और भूएं ठेड़ी हो गई और वेकरोध से राजाओं की ओर देखने लगे मानो मतवाले हा नुश का तूठना सुनकर ब्रगकुल रूपी कमल के सूर्य परशूराम जी आई इन्हें देखकर सब राजा सब उचा गए मानो बाज के जबटने पर बटेल लुक छिप गए हूं गोरे शरीर पर विभूती भस्म बड़ी फब रही है और विशाल ललाट पर त्रिपुं पढ़ता है मानो करोध कर रहे हैं बैल के समान उचे पुष्ट कंधे हैं छाती और भुजाएं विशाल हैं सुन्दर यकनो पवीत धारन किये माला पहने और मृग चर्म लिये हैं कमर में मुनियों का वस्तर वलकल और दो तरकस बंधे हैं हाथ में धनुश बान और सुन्द करने बहुत कठोर है सरूप का वर्णन नहीं किया जा सकता मानो वीर रसी मुनिकार शरीर धारन करके जहां सब राजा लोग हैं वहां आ गया हो परशुराम जी का बायानक वेश देखकर सब राजा भाई से व्याकुल हो उठ खड़े हुए और पिता सहीत अपना नाम कह कह क सब दंडवत प्रणाम करने लगे परशुराम जी हित समझ कर भी सहजी जिसकी ओर देख लेते हैं वह समझता है मानो मेरी आयूप पूरी हो गई फिर जनक जी ने आकर सिर नवाया और सीता जी को बुला कर प्रणाम कराया परशुराम जी ने सीता जी को आशिरवाद दिया स उन्होंने दोनों भायों को उनके चर्ण कमलों पर गिराया। विश्वामित्र जी ने कहा ये राम और लक्षमन राजा दश्रत के पुत्र हैं। उनकी सुन्दर जोड़ी देखकर परशुराम जी ने आशिरवाद दिया। कामदेव के भी मद को छोड़ाने वाले शीराम चंदर जी के अपार रूप को देखकर उनके नेत्र ठकित हो रहे। फिर सब देखकर जानते हुए भी अंजान की तरह जनक जी से पूछते हैं कि कहो यह बड़ी भारी भीर कैसी है। उनके शरीर में एक रोध चा गया। जिस कारण सब राजा आये थे। राजा जनक ने वह सब समाचार कह सुनाए। जनक के वचन सुनकर परशुराम जी ने फिर कर दूसरी ओर देखा तो धनुष के टुकडे पृत्वी पर पड़े हुए दिखाई दिये। अत्यन्ति करोध में भरकर वेक ठोर वचन बोले रे मूरक राजा बता धनुष किसने तोड़ा उसे शीगर दिखा नहीं तो अरे मूर आज मैं जहां तक तेरा राज्य है वहां तक की पृत्वी उलट दूँगा। राजा को अत्यन्त डर लगा जिसके कारणवे उत्तर नहीं देते यह देखकर कुटिल राजा मन में बड़े प्रसन्न हुए देवता मुनी नाग और नगर के स्री पुरुष सभी सोच करने लगे सब के रिदय में बड़ा भय है। सीता जी की माता मन में पच्टा रही हैं कि है हाई विधाता ने अब बनी बनाई बात बिगार दी। पर शुराम जी का स्वभाव सुनकर सीता जी को आधा अक्षन भी कलप के समान बीतने लगा। तब श्री राम चंद्र जी सब लोगों को भय बीत देख कर और सीता जी को डरी हुई जान कर बुले उनके रिदय में न कुछ हर्ष था न विशाद। मास परायन नवा विश्राम समाप्त।